Shraddha murder case में सबसे बड़ा खुलासा,
एक फ़ोन आया था मुझे shraddha नाम की लड़की का, जो बता रही थी कि वो काफ़ी डिप्रेस्ड है और काफ़ी तकलीफ़ में है, काफ़ी तकलीफ में है, तकलीफ में है।
सबसे बड़ी हड्डी खुलेगी हत्या की गुत्थी, नुकीला हथियार खुलेगा कत्ल का राज,
ज़्यादातर उसका दरवाज़ा बंद ही रहता था ऐसे। जब उन्होंने कॉल किया है, जब वो नीचे आए हैं, तब मेरे को पता पड़ा है कि ये हिंदू है, मुसलमान है, आफ्ताब है।
shraddha का कपड़ा रहस्य करेगा बेपर्दा,
वो खाली बोलते नशा करता है, नशे में रहेगा, हमेशा मारते रहता है, गला दबाने की कोशिश करता है, गला दबाने गला दबाने की कोशिश करता है।
कैसे लगी
ये लोगों को हर रोज जरूरत पड़ने वाली लॉन्ड्री बिजनेस शुरू करके महीने का तीन लाख फायदा बनाते हैं। आपको करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
चोट बताएंगे shraddha के चैट, क्यों हुआ झगड़ा बताएगा shraddha का चेहरा।
वो पेशेंट डायरेक्टली आए थे, लेकिन उनके साथ aftab था, साथ aftab साथ aftab था।
तो क्या मिल गए aftab के गुनाहों के सबूत? पचास सवालों की लिस्ट तैयार, aftab सिर्फ सच बोलेगा।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज स्पेशल, मैं हूं आपके साथ अंजलि आनंद। दिल्ली के shraddha murder case में रोज नए खुलासे हो रहे हैं। पुलिस की जांच दिल्ली समेत पांच राज्यों में चल रही है और इसी बीच पुलिस को एक सी सी टी वी फुटेज मिला है जिसमें aftab बैग लटकाए दिख रहा है। वहीं पुलिस को aftab के घर से एक नुकीला हथियार भी मिला है। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये सबूत aftab को सजा दिलाने के लिए काफी है या shraddha murder case की गुत्थी अब भी सुलझनी बाकी है।
shraddha walker case में जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे कई खुलासे हो रहे हैं। दिल्ली पुलिस की जांच कई राज्यों में फैल गई है। दिल्ली के अलावा महाराष्ट्र, उत्तराखंड, हिमाचल, हरियाणा में पुलिस shraddha की मौत से जुड़े एक एक सबूत इकट्ठा कर रही है। जांच के दौरान पुलिस उन मर्डर केस से जुड़े अनसुलझे सवालों को भी सुलझाने की कोशिश कर रही है जो अब तक रहस्य बने हुए हैं। इस बीच shraddha की हत्या के आरोपी aftab का नया सी सी टी वी फुटेज पुलिस के हाथ लगा है।
ये फुटेज अठारह अक्टूबर की सुबह चार बजे का है, जिसमें आफताब एक बैग ले जाते हुए दिख रहा है। पुलिस को शक है कि इस बैग में आफताब श्रद्धा के बॉडी के टुकड़ों को फेंकने गया था, क्योंकि ये सी सी टी वी फुटेज महरौली जंगल की ओर जाने वाले रास्ते का है। फुटेज में है कि आफताब ने उस रात तीन चक्कर लगाए थे। Delhi police Shraddha murder case से जुड़े हर सबूत को इकट्ठा कर रही है। इस सिलसिले में पुलिस को आफताब के घर से एक हथियारनुमा चीज मिली है। पुलिस इसे बड़ी सफलता मान रही है। अब इस हथियारनुमा चीज की जांच से मर्डर की सारी गुत्थी सुलझ सकती है।
श्रद्धा के मर्डर में किसी शार्प कटिंग वेपन्स का इस्तेमाल किया गया था। पुलिस सूत्रों के मुताबिक आफताब के घर से जो हथियार नुमा चीज मिली है वो भी धारदार है। पुलिस को शक है कि श्रद्धा के शव के टुकड़े टुकड़े करने में कहीं इसी हथियार का इस्तेमाल तो नहीं किया गया।
पुलिस ने जो बरामदगी की है वो आफताब की निशानदेही पर किए गए हैं। इसमें हथियारनुमा चीज के अलावा वो कपड़े भी हैं जो आफताब के घर से जब्त किए गए हैं। पुलिस आज आफताब के घर पहुंची और वहां मौजूद तमाम कपड़ों को अपने कब्जे में ले लिया। इसमें ज्यादातर कपड़े आफताब के हैं। इसके अलावा पुलिस को आफताब के घर से श्रद्धा के कपड़े भी मिले हैं। पुलिस ने आफताब के घर से मिले कपड़ों को फॉरेंसिक जांच के लिए भेज रही है।
हालांकि पुलिस की माने तो वो अब तक उन कपड़ों को बरामद नहीं कर पाई है जो हत्या वाले दिन आफताब ने पहने हुए थे। पुलिस का मानना है कि हत्या वाले दिन आफताब ने जो कपड़े पहने होंगे उस पर खून के धब्बे जरूर लगे होंगे। पुलिस अब तक उन कपड़ों को भी बरामद नहीं कर पाई है जो मौत के वक्त श्रद्धा ने पहने हुए थे।
हालांकि पुलिस को भरोसा है कि आफताब के घर से बरामद किए गए कपड़ों से कुछ अहम सुराग जरूर मिल सकते हैं। सबूतों की तलाश के लिए दिल्ली पुलिस की टीम आज फिर गुरुग्राम में उस जगह पहुंची जहां कल सर्च ऑपरेशन चलाया गया था। पुलिस को शक है कि आफताब ने जिस हथियार से श्रद्धा के शव के टुकड़े किए थे उसने उसे गुरुग्राम में छिपाया था।
आफताब ने पुलिस को बताया कि उसने श्रद्धा के शव के टुकड़े गुरुग्राम में भी फेंके हैं। इसी बात पर दिल्ली पुलिस की एक टीम आफताब के कॉल सेंटर के पास खाली पड़ी जगह पर भी पहुंची, जहां पुलिस ने शव के टुकड़ों के लिए सर्चिंग की।
इसलिए आज पुलिस की टीम मौके पर मेटल डिटेक्टर के साथ पहुंची। शुक्रवार को भी दिल्ली पुलिस की टीम यहां पहुंची थी और करीब एक घंटे तक टीम यहीं रही थी और फिर एक काले रंग की पॉलीथीन में कुछ डालकर ले गई थी। आरोपी आफताब ने श्रद्धा के शव के सभी हिस्से जंगल में फेंकने की बात कबूल कर ली है और पुलिस को दिल्ली के छतरपुर और मेहरौली के जंगलों से कुछ हड्डियां मिली भी हैं।
दिल्ली पुलिस की टीम सोलह नवंबर को तीन बार उस जगह पर पहुंची थी जहां आरोपी आफताब ने श्रद्धा के लाश के टुकड़ों को फेंकने का दावा किया था। पुलिस की टीम सोलह नवंबर की सुबह करीब छह बजे छतरपुर के जंगल में पहुंची, जहां पुलिस को सर्च के दौरान कुछ हड्डियां मिली। वहीं दूसरी बार दिल्ली पुलिस की टीम सुबह करीब नौ बजे मेहरौली के जंगल वाले इलाके में सौ फूटा रोड पर पहुंची, जहां पुलिस को सर्च के दौरान एक बड़ी हड्डी मिली। ये हड्डी देखने में शरीर की फेमर बोन लग रही थी। ये वो हड्डी है जिसे थाई बोन कहा जाता है। जबकि तीसरी बार दिल्ली पुलिस की टीम छतरपुर एनक्लेव के पास जंगल एरिया और मेट्रो पिलर के पास जंगल एरिया में पहुंची थी।
सबसे बड़ी बात यह भी है कि इन हड्डियों पर किसी बड़े तेज धारदार हथियार के कट के निशान मिले हैं। शुरुआती जांच में ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने इन हड्डियों को काटने और तोड़ने की कोशिश की हो।
लेकिन सवाल यह है कि ये हड्डी क्या किसी इंसान की है या फिर जानवर की। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को सर्च के दौरान रेडियस उल्ना, पेटेला और फेमर हड्डियां मिली हैं। रेडियस उल्ना उसे कहते हैं जो हाथ की कलाई और कोहनी के बीच की हड्डी होती है। पटेला यानी वो हड्डी है जिसे नी कैप भी कहते हैं। हालांकि पुलिस ने यह साफ नहीं किया है कि जो हड्डियां मिली हैं वो किसकी हैं। क्या ये हड्डियां श्रद्धा की हैं या फिर किसी और की। दिल्ली के साथ साथ श्रद्धा मर्डर केस का उत्तराखंड और हिमाचल कनेक्शन भी सामने आया। आफताब और श्रद्धा ऋषिकेश के शिवपुरी में वशिष्ठ गुफा नाम की जगह पर घूमने गए थे, जहां गंगा नदी के किनारे से सोशल मीडिया पर एक वीडियो रील पोस्ट की थी। ये वीडियो चार मई का बताया जा रहा है।
shraddha हत्याकांड के बाद दिल्ली पुलिस की जांच अब उत्तराखंड की तरफ भी बढ़ गई है। उत्तराखंड में जहां पर श्रद्धा ने आखिरी अपनी रील बनाई थी, मैं उसी जगह पर मौजूद हूं। ये गुल्लर क्षेत्र है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ये पत्थर है, इसी पत्थर पर बैठ करके उसने अपनी आखिरी रील बनाई थी, जिस पर लिखा था कि मैं पंद्रह सौ किलोमीटर दूर चल करके यहाँ पर आई हूँ। अब दिल्ली पुलिस की जांच में क्या निकल करके आता है और कब यहाँ पहुंचती है, वो क्या साक्ष्य जुटाती है, ये आने वाले समय में पता चल पाएगा।
सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को शक है कि आफताब ने श्रद्धा के शव के कुछ टुकड़ों को उत्तराखंड की पहाड़ियों में फेंक दिया था। यही वजह है कि श्रद्धा के मर्डर करने से लेकर उसके शव के पैंतीस टुकड़े करने तक पुलिस एक एक अनसुलझी गुत्थी का जवाब तलाशने में जी जान से जुटी है। हालांकि मुसीबत यह है कि पुलिस के सारे सवालों का आफताब चालाकी से जवाब दे रहा है और जांच टीम को गुमराह कर बचने की कोशिश कर रहा है। लेकिन दिल्ली पुलिस का दावा है कि जल्द ही आफताब का सच सामने होगा। नीरज गौड़, रजनीश शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।
ये लोगों को हर रोज जरूरत पड़ने वाली लॉन्ड्री बिजनेस शुरू करके महीने का तीन लाख फायदा बनाते हैं। आपको करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।